आज राम जी के विवाह की बहुत बहुत बढ़ाई आज राम जी दुलह बन के मिठला आई है हाँ ओ आज मिठला नंगरिया निहाल सक्किया चारो दुलहा में बड़ का कमाल सक्किया चारो दुलहा में बड़ का कमाल सक्किया तो चारो दुलहा वैसे तो चारो अच्छे है चारों है तो चारों ही अच्छे है पर बड़ का वाला बड़ का वाला कैसन है बताओ मेरी मा बड़ का वाला चारों सुन्दर है पर चारों दुलहा में बड़ का कमाल सक्खिया तो आप कितनी सक्खिया सीता जी की सक्खिया है सीता जी की सक्खिया हाथ उठाएंगी चलो तो आज सीता मैया का विवाह और वो भी जनकपुर में मिछलानचल में ज़रा भाव से जुम लो आज मिधलाना गरिया निहाल सकिया आज मिधलाना गरिया निहाल सकिया चारा दुले हमें बड़ता कमाल सकिया आज मिधलाना गरिया निहाल सकिया चारा दुले हमें बड़ता कमाल सकिया कै हो घरीबो हाँ हाँ प्रेम जहाँ हाँ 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 ठन flown एच हाँ माथे मणी मोरिया कुंडले सोहे कनमा काली काली कजे रारी जुल मीन यनमा काली कारी कजे रारी जुल मीन यनमा लाल लाल चंचन सोहे भाल सकिया लाल लाल चंचन सोहे भाल सकिया चारो दुलहा मैं बड़का कमा सकिया चारो दुलहा मैं बड़का कमा सकिया मिचलाना गरिया की हाल सकिया चारो दुलहा मैं बड़का कमान सकिया शामल स्यामल गोरे गोरे जोडिया जहान रे कैसे हैं मेरे राम जरस सुनियेगा शामल स्यामल गोरे गोरे जोडिया जहान रे शामल स्यामल गोरे जोडिया जहान रे अच्छा बचाओ स्यामल गोरे गोरे जोडिया जहान रे इसका मतलब है कि आखों ने आस्ता कैसी जोड़ी कभी देखी नहीं और कानों ने आसी जोड़ी के बारे में आस्ता कभी सुना नहीं आखिया न देखनी सुने लीने कान है जोड़ी आये जीवे बे मिसाल सकिया ऐसे नहीं आप माता सीता के घर के हो तो नजर तो अतारो माता सीता की सब लोग ऐसे कर जुग जुग जोड़ी आये जीवे में मिसाल सकिया चारो दोले हा मैं बड़े का कमाल सकिया चारो दोले हा मैं बड़े का कमाल सकिया चारो दोले हा मैं बड़े का कमाल सकिया अब कैसी सुन दरता है मिठला की बगने मगने आजे मगने धरतिया देख देख दूले हा के सावले सुरतिया देख दोले हा के सावले सुरतिया आपके आँ जब बेटा बेटियों का विवाह होता है तो ये गीत नहीं गया जाता क्या एरे तो गाव ना मेरे संग सा गगने मगने आज मगने धरतिया देख देख दूले हा के सावले सुरतिया बाल ब्रध नर नारी सब में हाल सकिया चारों दोले हा मैं बड़ का कमाल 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 सकिया वलिय राजा राम चंद्र भगवान की चैहो चनक नंदनी की चैहो गगन मगन आज गगन भी मगन हो गया गगन मगन आज मगन धरतिया ये धरती भी मगन हो गई देखी देखी दोलहा के सावल सुरतिया बाल ब्रध नर नारी बाल ब्रध नर नारी सब में हाल सकिया चारों दूलहा में बड़ का कमाल सकिया हाँ आज मेरे राम की शादी है आज मेरे राम की शादी है आज मुझे लगता है कि संसार में सादी है आज मेरे राम की शादी है हाँ छूमते हुए हाँ हो हाँ आज मुझे लगता है कि संसार में सादी है आज मेरे राम की शादी है हो आज मेरे राम की शादी है हो आज मेरे राम की सादी है बनी है तूप जो बनी है तूप जोड़ी राम सीथा की जोड़ी खुशी से नाचे है मिला सजिनी को साज़ा राम रंग में रग नए सीथा भूली सुदुद सारी सीथा की मन में बस जए अबद बिहार राम रंग में रग गए सीथा भूली सुदुद सारी सीथा की मन में बस जए अबद बिहार सीथा की मन में बस जए अबद बिहार सीथा की मन में बस जए अबद बस जए अबद दिल में तु राम नाम की जरजोंती जलन दे आएंगे तु राम नाम की जरजोंती जलन दे आएंगे आएंगे मेरे राम दी दिल से बुला के दे मेरे रामजी दिल से बजाते दे मस्भी भजी साथ है मेरे रामजी मेरे सथ है मस्भी भजी साथ है मेरे रामजी मेरे साथ है वोल ये राजा रामचंद्र भगवान की अभी तो मस्ती से लाला का जनम उत्सव भी मनाएंगे बैठ जाओ जल्दी से अभी तो रामजी का विवाह मनाएं हैं अभी तो लाला का उत्सव मनाएंगे बैठ जाओ मेरे माँ रामजी का विवाह संपन हुआ माता सीता के संग श्री भरत जी का विवाह संपन हुआ मैया मांडवी के संग सत्रुगन जी का विवाह संपन हुआ माता सुर्त कीर्थी के संग और श्री लक्षमन जी का विवाह हुआ माता बेटा बताओ लक्षमन जी की पतनी का नाम क्या चाओ चस्मा वाले भाईया बताएंगे ओ भाईया बताओ लक्षमन जी की पतनी का नाम क्या चाओ बताओ लक्षमन जी की पतनी का नाम बताओ माता उर्मिला ये चारों यहीं मिछला की हैं और राम जी अच्छा जब मैया, ओ मेरी माँ, अरे बैठो अभी कनिया के जनम के बधाई होगी बैठ जाओ मेरी माँ, बधाई लेके जाना बैठ जाओ जल्दी से राम जी जब मिठला आए और मंडप के नीचे बैठ कर जब विवाह की रस्म चालू थी तो जनकपुर की सखियां गारी दे रही थी गारी जानते हैं प्यार से भरी मीठी मीठी गालियां ससुराल पक्ष को दी जाती हैं तो सीता जी की सखियां गाली दे रही थी और कह रही थी सुनो लक्षमन जी बैठे थे, सत्रुगन जी भरत जी बैठे और हसी मजाक कर रही हैं सखीया मिठला थी और मजाक मजाक मैं कह रही है सुनो आयोध्या मैं कभी जाना तो वहां खीर मत खाना आयोध्या मैं कभी जाना तो वहां खीर मत खाना तो किसी आयोध्या वासी ने पूछ लिया क्यों नहीं खाना तो मिठला की सक्षियां बोली आयोध्या की खीर मत खाना क्योंकि वहाँ माँ बाप की जरूरत नहीं होती वहाँ बाप की जरूरत नहीं होती वहाँ तो खीर खाने से बच्चे पैदा हो जाते हैं तो लक्षमन जी को बड़ा बुरा लगा ये तो ताने मार रहे है तो लक्षमन जी ने मूर्चा समाला लक्षमन जी ने कहा जनकपुर आए हो तो यहाँ कोई जमीन मत खरीद लेना घर बनाने के लिए क्यों वोले यहां तुम घर बनाने के लिए खेत जमीन की खोदाई करोगे नीव डालने के लिए और जमीन खोदने से बेटी पैदा हो जाएगी यहां ना माग की जरूरत ना बाप की जरूरत जमीन खोदो से बेटी पैदा हो जाती अब ऐसी मीठी मीठी बातां एक दूसरे की तरफ से शुरू हो गई और दिव्य बिवाह संपन हुआ मैया सीता का और जब बिवाह के बाद जनक जी ने विदा की जानकी जी की विदाई हुई तो रौने लगी माता सीता जब बेटी विदा होती है तो रोती है बेटियों को ना जो बहुए है उन्हें बेटियों की तरह ही लाड़ और प्यार किया करो क्योंकि बेटी ही तो है न वो बहु की तरह नहीं बेटी की तरह लाड़ करो प्यार करो सीता मैया जब जानने लगी लड़की जब बिदा होती है माबाप से लिपट कर रोती है और हरब मावाप आश्रवाद देते हैं तुम जहां रहो खुश रहो सुखी रहो जब माता सीता अबद आई तो बड़ा स्वागत सम्मान हुआ कौसल्य माने मुद खाई सौनी का महल दिया अब एक अच्छी चर्चा में आपको सनाओ मैया ओ मेरी प्यारी माँ बैठ जाओ बैठ जाओ भीया श्री राम जी का 14 साल के लिए बनवास माता कहकई ने दे दिया राम जी का विवाह हुआ विवाह के बाद दसरत जी ने राम को राजा बनाने का मन बनाया तो कहकई माने कितने साल का बनवास दिया जोर से 14 साल का ही बनवास क्यों क्योंकि उस दिन से रावड की उमर 14 साल ही बाकी थी और सुनो राम जी जब बनवास गए केवट पर किरपा करते हुए राम जी जब चलते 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 चित्र कूट पहुँचे और वहाँ स्री भरत जी रामजी से मिलने आए चरण पादुका लेकर गए उसके बाद रामजी पंच वटी गए रावड ने माता सीता का हरण किया एक बात बताओ कि रावड ने जब माता सीता को चुराया तो सीता को बचाने की कोशिस किस ने की थी झाल झाल